अब ये कुछ questions हैं जो preparation of ammonia या फिर मैन्युफैक्चर ऑफ ammonia से रिलेटेड हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं, नाइट्रोलिम इज। अब नाइट्रोलिम जो है क्या होता है? ये कैल्शियम साइनामाइड और ग्रेफाइट का मिक्सचर होता है। और साइनाइड और साइनामाइड में फर्क क्या है? तो सबसे पहले हम देखते हैं, यदि सी एन माइनस है तो ये कहलाता है साइनाइड, इसके ऊपर माइनस वन चार्ज है। और यदि हम सी एन टू और इसके ऊपर टू माइनस चार्ज लेंगे तो ये कहलाएगा साइनामाइड। तो जो नाइट्रोलिम होता है वो कैल्शियम साइनामाइड और ग्रेफाइट, ये दो का मिक्सचर होता है। तो कैल्शियम साइनामाइड प्लस ग्रेफाइट हमारा आंसर हो गया सी। सेकंड क्वेश्चन है N H four C L on heating with N A O H. तो हीट करके देखते हैं क्या आंसर आएगा। तो सबसे पहले हमने लिया है N H four C L plus N A O H. ये जो प्रोडक्ट है ये देखिए एन ए सी एल, यहां से एन एच थ्री और ये एच टू ओ बन जाएगा। तो ये देखिए N H three plus N A C L and plus H two O, ये जो है प्रोडक्ट बनेगा। तो यहां पे दिया हुआ है N H four C L on heating with N A O H liberates. अभी देखिए ammonia, ammonia यहाँ पे है, बाकी कोई भी प्रोडक्ट इसमें नहीं है, तो हमारा आंसर हो गया डी। इसके बाद which does not give ammonia with water. यहाँ पे देखिए चार कंपाउंड दिए गए हैं, हम चारों कंपाउंड के रिएक्शंस लिखेंगे और देखेंगे किसके अंदर ammonia है। पहला है M G three N two, तो अब यहाँ पे हम लेंगे M G three N two plus H two. यहां से देखिए ये बनेगा M G O H taken twice plus N H three, ये थ्री टाइम्स हो गया, तो इस तरह से ये बैलेंस हो जाएगा। तो इसके अंदर हमें तो मिल रहा है, तो हम डॉट लगाते हैं कि हाँ ठीक है, एक में तो हमें मिला। फिर इसके बाद कैल्शियम साइनामाइड, तो यहाँ पे C A C N two plus H two O, यहां से देखिए बनता है C S C O three and plus two times of N H three, तो ये हो गया C S C O three plus two N H three. तो हमें यहां से भी मिल गया। इसके बाद एल्यूमिनियम नाइट्राइड, हमें मालूम है कि नाइट्राइड को जब हम हाइड्रोलाइज करते हैं तो ammonia मिलता है, जैसे फॉस्फाइड के केस में पी एच थ्री फॉस्फिन मिलता है। तो इसके बाद हमारे पास है ए एल एन, तो यहाँ पे A L N plus H two O, यहाँ से आपको मिलेगा A L O H taken thrice plus N H three. यदि हम थ्री टाइम्स कर दें तो ये बैलेंस हो जाएगा, तो हमें यहाँ से भी मिल गया। अब इसके बाद हमारे पास है C S C N taken twice, तो इसके बाद इसको नोट कीजिए, उसके बाद फिर मैं आपको देता हूं आंसर।
अब इस एल्यूमिनियम नाइट्राइड के बाद हम लेंगे कैल्शियम साइनाइड। अब देखते हैं यहाँ पे क्या होगा। C A C N taken twice plus H two O, यहां से बनता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और प्लस टू एच सी एन। अब देखते हैं बैलेंसिंग, कैल्शियम तो बैलेंस है, ऑक्सीजन दो है तो इसको हमें टू टाइम्स करना पड़ेगा। अब दो हाइड्रोजन बच गया है और दो सी एन भी है तो एच सी एन बन गया। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पे जो है ammonia प्रोड्यूस नहीं होता है, तो विच डज नॉट गिव, तो ये हो गया कैल्शियम साइनाइड। इसका cyanamide process is use to prepare, इसका आंसर तो हमें यही नजर आ रहा है। C S C N taken twice, C N two जो है ये देखिए C S C N taken twice में क्या मिला, एच सी एन, लेकिन कैल्शियम साइनामाइड या फिर नाइट्रोलिन, नाइट्रोलिन में तो ग्रेफाइट भी हमें लेना पड़ेगा, तो इसके अंदर calcium cyanamide C S C N two से भी हमें मिलता है ammonia. तो cyanamide process is use to produce और टू प्रिपेयर ammonia, तो आंसर हो गया सी। इसको दिया नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये जो है बेस्ड ऑन डिफ्यूजन भी है। तो यहां पे देखेंगे हम NH4Cl is heated at one end of a long tube, at the other end vapors are brought in contact with litmus paper. अच्छा, इसका मतलब ये हो गया कि देखिए एक ये ट्यूब है और इस ट्यूब के यहां पे हमने ले लिया है NH4Cl और इस साइड में हम एक लिटमस पेपर लेने वाले हैं, लिटमस पेपर। अब आपको याद होना चाहिए कि लिटमस पेपर जो है वो ब्लू से रेड और रेड से ब्लू चेंज होता है। यदि ब्लू से रेड होता है तो जिस कंपाउंड की वजह से हुआ वो एसिडिक होगा और रेड से ब्लू होगा वो बेसिक होगा। तो कई बार ये कंफ्यूजन हो जाता है कि ब्लू टू रेड एसिड है या रेड से ब्लू एसिड है। तो अब यहाँ पे देखिए आप, यदि मैं लिखता हूँ रेड और यहाँ पे मैं चेंज करता हूँ ब्लू टू रेड, अब ये देखिए डी लास्ट में है, इस कन्वर्सन के लास्ट में भी डी है। उसी तरह तो ऐसा थोड़ा याद रखिए, रेड जो है यदि फाइनल हो गया तो ये रेड है तो ब्लू से रेड। अब यहां पे जो है अब हम एसिड लिख देते हैं तो देख रहे हैं कि एसिड में डी, यहां पे भी डी। उसी तरह से यदि हम बेस लिखते हैं तो ये देखिए रेड से ब्लू, ई लास्ट में है, इसके भी लास्ट में ई है। तो इस तरह से थोड़ा सा मेमोराइज कर सकते हैं कि एसिड है तो ब्लू से रेड और बेस है तो रेड से ब्लू। अब यहां पे देखिए at one end vapours are brought in contact with litmus paper which changes to blue. पहले ब्लू होता है और बाद में रेड होता है। तो ब्लू का मतलब ही हो गया कि कोई बेस आ रहा है, रेड का मतलब कोई एसिड आ रहा है। अब ये बताइए यदि NH4Cl ये आयोनाइज हो जाए, ये डिकम्पोज हो जाए, तो यहाँ से क्या मिलेगा, NH3 प्लस HCl। अभी बताइए मॉलिक्यूलर वेट ammonia, और दोनों वेपर फेज, दोनों गैस गैसेस फेज में है, तो NH3 जो है उसका मॉलिक्यूलर वेट है 17 और HCl के गैस में है 36.5। तो बताइए कौन डिफ्यूज करेगा जल्दी? जो लाइटर गैस होता है वो डिफ्यूज पहले होता है, तो इसका मतलब ammonia पहले जाएगा। यहां से रेट ऑफ डिफ्यूजन जो है ये देखिए, पहले ammonia पहुंच चुका और अभी जो है ये HCl रास्ते में ही है। तो सबसे पहले जब ammonia पहुंचा, जो एक बेसिक है, बेसिक नेचर का है, उसकी वजह से ये ब्लू हो गया। और जब एक बार ammonia पहुंच चुका तो अब जो लिटमस पेपर है फिर से यदि हम रखेंगे तो अब हम देखेंगे यहाँ पे अब HCl की वजह से, एसिड की वजह से अब होगा रेड। तो सबसे पहले कौन पहुंचा? ammonia. क्यों? इसका रेट ऑफ डिफ्यूजन HCl की तुलना में काफी कम है। तो अब देखते हैं क्या हमारा आंसर है। Formation of ammonia no, formation of nitric acid है ही नहीं, greater diffusion of ammonia than HCl, हमारा आंसर हो गया सी। आप इसको नोट कीजिए क्योंकि डिफ्यूजन जो है ammonia का ज्यादा है, सबसे पहले वो चेंज करेगा, उसके बाद फिर HCl। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे ammonia is not a product in the hydrolysis of nitrolim भी दिया है, हाइड्रोलिसिस ऑफ एल्यूमिनियम भी दिया हुआ है, नाइट्राइट भी दिया है। तो ये चारों रिएक्शंस को हमें चेक करना पड़ेगा और चारों रिएक्शन के अंदर किसके अंदर जो है ammonia प्रोड्यूस नहीं हुआ वो हमें देखना है। तो पहला है हाइड्रोलिसिस ऑफ नाइट्रोलियम। तो नाइट्रोलियम के लिए हम क्या लिखते हैं, C A C N taken twice plus H two O. यहां से देखिए बनता है C A C O three, C A C O three and plus two N H three. इसमें तो बना, तो नॉट प्रोड्यूस, इसमें तो बन गया। हाइड्रोलिसिस ऑफ एल्यूमिनियम नाइट्राइड, अब देखेंगे हम लोग एल्यूमिनियम नाइट्राइड प्लस वाटर, तो यहां से बनेगा A L O is taken thrice plus N H three, तो ये हो जाएगा 3 टाइम्स। इसमें भी जो है हमें ammonia मिला। थर्ड है डिकम्पोजिशन ऑफ अमोनियम नाइट्राइट। अब ये देखिए अमोनियम नाइट्राइट होता है N H four N O two, और जब इसको हीट करते हैं तो यहां से एन टू मिलता है और प्लस टू एच टू ओ। तो हमारे पास आंसर तो आ गया, ये डिकम्पोजिशन ऑफ अमोनियम नाइट्राइट, इससे हमें ammonia नहीं मिलता है। लेकिन अब देखते हैं हाइड्रोलिसिस ऑफ यूरिया, तो यहां पे N H two C O N H two plus H two O, यहां से देखिए 2 टाइम्स NH3 and plus CO2। तो इस तरह से जो है ये CO2 बन गया, तो यहाँ भी ammonia मिला, तो हमारा आंसर बिल्कुल फाइनली जो है सी है। अब इस पर आप क्वेश्चन देखिए, ammonia will be obtained in, अब ये देखिए 1 2 3 4 रिएक्शन दिए हुए हैं और यहाँ पे कई कॉम्बिनेशंस हैं। इसका मतलब हमें तो ईच इक्वेशन को जो है हमें चेक करना पड़ेगा। तो पहला है C S C N two plus H two O, देखते हैं अब इसको, C A C N two plus, अच्छा ये तो हमने यहाँ लिख ही दिया है, तो C S C N two plus H two O इसके अंदर तो हमें प्रोड्यूस हो रहा है, तो 1 यहाँ भी है 1 यहाँ भी है। अच्छा इसका मतलब ए एंड डी के अंदर कॉम्पिटिशन है, तो ठीक है इसको लिखने की जरूरत नहीं है। उसके बाद है N H four H two P O four, तो अब यहाँ पे तो यहाँ से हमें मिल रहा था N H four H two P O four, इसके अंदर जो आता है प्रोडक्ट वो एक होता है NH3। देखिए एन एच थ्री एच यहाँ से बचा, इसका बाद H P O three metaphosphoric acid और प्लस वाटर हो जाता है, H P O three is metaphosphoric acid. तो यहाँ भी हमें ammonia मिला, तो इसमें भी मिला, इसमें भी मिला। N H four N O two मेरे ख्याल से वहां हमने देखा है एन टू, तो इसमें नहीं मिला। N H four N O three को देखते हैं, ये देखिए N H four N O three यहां से हमें मिलता है एन टू ओ, जिसे हम कहते हैं लाफिंग गैस, तो यहां भी हमें नहीं मिला। इसका मतलब आंसर हमारा है फर्स्ट एंड सेकंड, तो फर्स्ट एंड सेकंड के लिए ऑप्शन नंबर डी। तो ऐसे जो रिएक्शन बेस्ड questions हैं हमें हर ऑप्शन को चेक करना है। इस पर आते हैं अब calcium cyanamide on treatment with steam under the pressure gives ammonia and ओ, तो हमारे पास रिएक्शन तो यहाँ अवेलेबल है ही। अब ये जो है यदि स्टीम होता और यहाँ पे प्रेशर हो जाता तो ये कंडीशन था इस क्वेश्चन का। तो ammonia के साथ क्या नजर आ रहा है आपको, C S C O three calcium carbonate, तो इसके साथ हमें मिलेगा कैल्शियम कार्बोनेट, आंसर हो गया D. Gas obtained by the heating a mixture of ammonium chloride and slaked lime. तो देखिए यहां पे हम लेंगे अमोनियम क्लोराइड और स्लेक्ट लाइम क्या है, C O is taken twice. सबसे पहले C S C L two, इसको 2 टाइम्स कर दीजिए, C S C L two ये बन गया, plus 2 times ammonia, 2 times ammonia, और यहां पे देखिए 8 और 2 10 हाइड्रोजन है, अभी तक हम 6 ले चुके हैं, तो यहां पे आ जाएगा टू एच टू, ये बैलेंस हो गया। तो यहां है गैस ऑब्टेन्ड बाय हीटिंग, हम तो कौन सा गैस हमें मिला है, ammonia, तो आपका आंसर हो गया बी। ये इसको आप नोट कीजिए।